आपने बर्बाद करने का तरीका अच्छा ढूंढा है, मैंने ये बात bhabi से बोला, लेकिन bhabi ने बताया कि आज मैं लड़कियों की स्पेशल डिश बनाकर तैयार कर रही हूँ। मैंने बोला भला bhabi आप लड़कियों का ऐसा कौन सा डिश होता है जो लड़कियों के लिए खास होता है? लेकिन bhabi ने क्या किया, गेहूं के आटे के अंदर जिससे हम रोटी बनाते हैं उसके अंदर सूजी डाल दिया, साथ में इसके अंदर डाल दिया सोडा। लेकिन हम लड़कों के लिए ये डिश खास क्यों नहीं है, चलिए ये भी जान लेते हैं। लेकिन मैंने देखा इन सारे मटेरियल को अच्छी तरीके से मिलाने के बाद इसमें पानी डालकर इसको आटे की तरह गूंद कर तैयार करने की कोशिश की जा रही थी और फाइनली आटे की तरह गूंद कर bhabi ने तैयार कर लिया। लेकिन इससे क्या बनकर तैयार होगा, ये तो मुश्किल से दो रोटी बनकर तैयार होगा। लेकिन bhabi ने बताया कि ये लड़कियों का खास डिश है तो ये रोटी नहीं बनाई जाएगी बल्कि कुछ अलग और समथिंग डिफरेंट बनकर तैयार होगा। उसके बाद मैंने देखा कि आलू के अंदर कटिंग किया हुआ प्याज मिलाया जा रहा था। उसके बाद इसके अंदर हरी मिर्च डालकर और इसके अंदर मिर्च पाउडर डाल दिया, साथ ही साथ कुछ मसाले भी इसके अंदर मिला दिए जैसे कि काली मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर और साथ ही साथ इसके अंदर स्वाद अनुसार नमक डाल दिए ताकि फ्लेवर बढ़िया निकल कर आए। और उसके बाद काली नमक भी डाल दिए जिससे बहुत ही तगड़ा फ्लेवर निकल कर आता है। और इन सारे मटेरियल को अच्छी तरीके से मिला लिया। अगर आपके पास इस तरीके से औजार ना हो तो आप गिलास की मदद से भी आलू को इस तरीके से आप थकूच सकते हैं। फिर उसके बाद इसके अंदर उबला हुआ चना मिला दिया और साथ में कुछ धनिया पत्ता इसको कटिंग करके डाल दिए इसके अंदर। और सारे मटेरियल को अच्छी तरीके से मिलाने के बाद इसको छोड़ दिए। इसी बीच उन्होंने क्या किया था, 10 मिनट के लिए इमली को फूलने दे दिया था पानी के अंदर। जैसे ही पानी के अंदर इमली फूल गया था तब इन्होंने क्या किया, इमली के बीज को पानी के अंदर से निकाल लिया और इमली को पानी के अंदर अच्छी तरीके से मिला दिया। फिर उसके बाद स्वाद अनुसार नमक डालकर काली नमक और सफ़ेद नमक डालने के बाद इसके अंदर चिल्ली फ्लेक्स डाल दिया और सारे मटेरियल को अच्छी तरीके से मिलाना शुरू कर दिया। और फिर उसके बाद इसके अंदर धनिया पत्ता डाल दिया। अभी इसके अंदर और भी एक मटेरियल मिलाएंगे दोस्तों, लेकिन अब इसको बाद में यूज करेंगे। और उसके बाद उन्होंने क्या किया, कढ़ाई लिया, कढ़ाई जैसे ही गर्म हुआ इसके अंदर तेल डाल दिया। और जब तक तेल गर्म होता है इसी बीच क्या करना, आप अपने आटे को देख लेना। आटे के साथ सूजी जो हमने मिक्स किया था वो अच्छी तरीके से फूल कर तैयार हो चुका है। तभी हम क्या करेंगे, इसको हम रोटी की तरह तैयार कर लेंगे और इसके जो ऊपरी हिस्सा है ना, इसकी मदद से हम क्या करेंगे, गोले गोले से कटिंग कर लेंगे इस तरीके से। देखिए अब कितना बढ़िया तरीके से तैयार होगा, आपने देखना दोस्तों, घर पर इसको बहुत ही बढ़िया तरीके से तैयार करेंगे। लेकिन आखिरकार आपको भी समझ में आ चुका होगा लड़कियों का फेवरेट डिश क्या है आज की इस वीडियो के अंदर बनकर तैयार हो रहा है। तो एक बार ज़रूर विजिट करके जाना दोस्तों कि किस तरीके से ये बनकर तैयार होगा और ये रेसिपी कैसी बनकर तैयार होने वाली है, ताकि आप अपने घर पर भी बनाकर इसे तैयार कर सकें। आखिरकार लड़कियों का जो फेवरेट फूड होता है वो है golgappa. इसे फूड ही माना जाएगा क्योंकि दोस्तों ये लड़कियों का बहुत ही ज़्यादा फेवरेट होता है और ये नाश्ते की तरह नहीं खाते बल्कि फूड की तरह खाते हैं, क्योंकि एक बारी में ये 15-20 आराम से खा जाते हैं।
उसके बाद पानी के अंदर आपको मिला लेना है बूंदी। मार्केट के अंदर बड़ी आसानी से बूंदी मिल जाता है। जब आप खाएं तभी पानी के अंदर आपको बूंदी मिलाना है, नहीं तो आप पहले डाल दोगे तो ये बूंदी ख़राब हो जाएगी। अब उसके बाद फाइनल लुक में जब जैसी तैयार हुआ दोस्तों, हमने क्या किया, इसके अंदर आलू का भरता डाला और उसके बाद इसके अंदर चम्मच की मदद से पानी डाल दिया। अब देखिए कितना बढ़िया तरीके से तैयार हुआ है दोस्तों। खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होगा। और जब आटे को गूंदे ना आप, तो उसके अंदर खाने वाला सोडा ज़रूर डालें ताकि ये अच्छे तरीके से फूल सके। अब कुछ तो ख़राब बनी, कुछ तो बढ़िया बनी, लेकिन दोस्तों ये आपको गोलगप्पे की रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक भी जरूर करना। अपना कीमती समय देने के लिए थैंक यू सो मच दोस्तों। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नई चटपटी रेसिपी के साथ। उसके लिए चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर फॉलो कर लेना ताकि आने वाली ऐसी चटपटी वीडियो आपको मिलेगी सबसे पहले।